Hello, welcome everyone. आज हम इकोनॉमिक्स में एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को देखेंगे, that is agriculture. Let me give you a disclaimer before starting this particular topic. क्योंकि ये एक इकोनॉमी का मॉड्यूल है तो मैं यहाँ पे agriculture को basically economic point of view से डील करूंगा। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब होता है कि हम agriculture के उस एस्पेक्ट की बात करेंगे जहां पे फाइनेंस, मनी, मार्केटिंग, इन सब चीज़ों का जिक्र है। लेकिन लेट मी रिमाइंड यू कि मैं अपने डोमेन में इसका इकोनॉमिक एस्पेक्ट डील करूंगा, लेकिन आपको अपने पार्ट में you have to prepare this particular topic holistically, ठीक है? क्योंकि आपने देखा होगा कि 2020 में there were many question, at least 5 to 6 question from this particular topic. तो आप जब भी agriculture को पढ़ें, आप agriculture को एज अ होल एक प-, एक पूरा का पूरा शेल लेके आप इसमें प्रिपरेशन करें। यहाँ पे आप agriculture में स्टार्टिंग से लेके land reform, type of irrigation system, type of cropping pattern, इन सारी चीज़ों को अपने ध्यान में रखें। और एक चीज़ और जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले पाँच सालों में, पिछले पाँच सालों में बहुत सारे फ्लैगशिप स्कीम्स जो है वो स्टार्ट किए गए हैं एग्री-, agriculture के लिए। तो जब भी आप इसको प्रिपरेशन करो, एक साल या दो साल के नहीं बल्कि पिछले पाँच साल के जो फ्लैगशिप स्कीम है, अब फ्लैगशिप स्कीम वो होते हैं जो कि आपके गवर्नमेंट के एजेंडा को दिखाता है। जैसे मान के चलो अगर मैं बात करूं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ठीक है, और अगर मैं बात करूं प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, प्रधानमंत्री परंपरागत, अ, कृषि योजना, इन सब चीज़ों को आप होलिस्टिकली पढ़ना। और उसके बाद पिछले एक दो साल में जितने भी न्यूज़ जो हैं वो, अम, छोटी-छोटी स्कीम्स, जैसे मान के चलिए 2019-20 में एक टॉप्स स्कीम थी, ऑपरेशन ग्रीन है। अब इसी की अगर मैं फ्लैगशिप स्कीम की बात करूं तो वो है आपका प्रधानमंत्री संपदा योजना। इन अ नटशेल मेरा बोलने का मतलब ये है कि आपको ये कोशिश करना है कि आप इसमें एक होलिस्टिकल अप्रोच लो और आप जितने भी फ्लैगशिप स्कीम है गवर्नमेंट की जो पिछले साल या पिछले चार पाँच साल से न्यूज़ में आप उसको पढ़ो, और जो भी स्कीम्स पिछले दो तीन साल से न्यूज़ में आ रहे हैं आप एक बार उसको भी गो थ्रू करो, ठीक है। तो ये डिस्क्लेमर के साथ let us start the topic. सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि why should we study this particular topic, इसके पीछे का क्या रैशनल है या क्या लॉजिक है। तो देखो, सबसे पहले तो ये है कि India ranks second world wide in farm output. अभी तक आपने सुना होगा कि इंडिया की प्रोडक्टिविटी बहुत लो है, वाकई में इंडिया की प्रोडक्टिविटी बहुत लो है। तो जो प्रोडक्टिविटी होती है उसको हम बेसिकली कहते हैं the produce from one unit of land, ठीक है। अब ये वन यूनिट जो है ये अलग-अलग देशों में या अलग-अलग रीजन्स में अलग-अलग हो सकता है। जैसे आप इस वन यूनिट को एकड़ में भी ले सकते हैं, हेक्टेयर्स में भी ले सकते हैं। जैसे कि बेसिकली प्रोड्यूस होता क्या है कि अगर मेरे पास दस हेक्टेयर ऑफ लैंड है और अगर मैं इससे हज़ार केजी प्रोड्यूस कर रहा हूँ, तो ये जो हज़ार केजी है this is my produce, this is my output, total output. अब अगर मुझे इस लैंड की प्रोडक्टिविटी मालूम करनी हो, इस लैंड की प्रोडक्टिविटी क्या है, तो एक hectare of land will give me hundred kgs.
ठीक है, ये हो गई इसकी प्रोडक्टिविटी। सिमिलरली अगर मैं चाइना की बात करूं तो वहां पे this similar 1 hectare of land will give two, two hundred K G, यानी कि वहां पे लैंड की प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, लेकिन क्योंकि इंडिया में ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया ज्यादा है इसलिए हमारा फार्म आउटपुट बहुत ज्यादा है। तो हमारा एक सब्सटैंशियल रैंकिंग है जिसके चलते agriculture एज अ सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे आप देखो, the economic contribution is steadily declining with the country's broad based economic growth. देखो भले ही agriculture जो है उसका जो कंट्रीब्यूशन है ग्रॉस वैल्यू एडेड में वो साल दर साल कम हो रहा है, लेकिन अभी रिसेंटली हमने कोविड में देखा था कि बेसिकली जितने भी सेक्टर से इकोनॉमी में उसमें से मैक्सिमम में हमने नेगेटिव ग्रोथ को देखा है। लेकिन agriculture एक वो ऐसा सेक्टर या कह सकते हो एक ऐसा रेजिलिएंट सेक्टर है जहां पे ग्रोथ जो है वो पॉजिटिव में था and it was a substantial growth of 3.4%। यानी कि हम एक तरीके से कह सकते हैं कि agriculture एक बहुत ही रेजिलिएंट इंडस्ट्री है। अब आप देख रहे हो मैं agriculture को इंडस्ट्री की तरह बोल रहा हूँ, यही, यही हमारा अप्रोच होना चाहिए। हमको agriculture को इंडस्ट्री की तरह प्रमोट करने की कोशिश करनी चाहिए। जिस तरीके से हम इंडस्ट्री में इकोनॉमीज ऑफ स्केल को अप्लाई करते हैं, हम इंडस्ट्री में री इन्वेस्टमेंट ऑफ वेल्थ को प्रमोट करते हैं, सिमिलरली हमको agriculture में भी ये चीज़ों की कोशिश करनी चाहिए कि हम वहाँ पे इकोनॉमीज ऑफ स्केल की कोशिश करें, प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने की कोशिश करें। ठीक है, अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। मान के चलिए कि आपके पास कोई फैक्ट्री है, ठीक है, अब अगर आप इस फैक्ट्री के ओनर हो तो आप वहाँ पे लेबर को एम्प्लॉय करते हो ताकि लेबर जो है ये बेसिकली अनस्किल्ड और सेमी स्किल्ड काम करे और जितनी भी डिसीजन मेकिंग चीज़ें हैं वो आप करो और आपके पास उसके लिए टाइम हो। लेकिन इंडियन agriculture में क्योंकि वहाँ पे बहुत ही छोटा लैंड होल्डिंग है तो वहाँ पे जितना भी काम है वो फार्मर खुद करते हैं। तो इसके होता क्या है कि उनके पास में खुद डिसीजन लेने के लिए या कुछ इनोवेट करने के लिए उनके पास टाइम नहीं होता है। हमें क्या कोशिश करनी है कि we have to promote agriculture as a industry. ठीक है, चलो अब उसके बाद देखो कि भले ही इंडिया के जीवीए में इसका कंट्रीब्यूशन घट रहा है, लेकिन ये स्टिल 50% ऑफ द लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहा है। भले ये एम्प्लॉयमेंट डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट है, ये जो एम्प्लॉयमेंट है ये डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है, और ये एक छोटे से पीस ऑफ डेटा के साथ आप बहुत कुछ कर सकते हो। देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक डेटा दिया हुआ है सीएसओ का, लेकिन अब ये जो सीएसओ है ये रिप्लेस हो गया एनएसएसओ, यानी एनएसओ अब ये डेटा देगा। ठीक है, the share of agriculture and allied sector is 17.3% of your GVA, यानी कि अगर देखा जाए तो जीवीए में इनका कंट्रीब्यूशन घट रहा है। देखो अगर मैं इसको क्रूड टर्म्स में बोलूं तो जीवीए में इनका कंट्रीब्यूशन घट रहा है, यानी कि मान के चलो अगर agriculture पहले अगर 50 रुपीज कंट्रीब्यूट करता था जीवीए में, एंड सपोज कि आपकी जो कंट्री है उसकी पॉपुलेशन है 2, ठीक है, कंट्री की पॉपुलेशन 2 है, तो यहाँ पे पर कैपिटा इनकम वाज 25, अब क्या हो रहा है कि लोगों का जो एम्प्लॉयमेंट है वो तो उतना ही है, लेकिन agriculture का जो कंट्रीब्यूशन है जीवीए में वो कम हो गया, मान के चलो 25 हो गया, ठीक है, 25 अपॉन टू ट्वेल्व पॉइंट फाइव, यानी कि इसके चलते पर कैपिटा इनकम जो है ये घट रहा है। और अगर पर कैपिटा इनकम घट रहा है और 50% ऑफ योर पॉपुलेशन अगर किसी एक सेक्टर पे डिपेंडेंट है, तो ये हमारे लिए इंपेरेटिव हो जाता है कि we study that particular sector. अगला, अब आप देखो यहाँ पे कुछ कुछ agriculture में, agriculture not only includes the crops which you grow, जैसे कि आपने वीट लगाया, मेज लगाया, एक जो ट्रेडिशनल अंडरस्टैंडिंग है कि agriculture मींस, लेकिन हम यहाँ पे agriculture से ज़्यादा हमारा फोकस होगा प्राइमरी सेक्टर पे। अब आप देखो प्राइमरी सेक्टर में वैसे मिनरल्स भी आते हैं, ठीक है, लेकिन हम प्राइमरी सेक्टर के वो पार्ट को फोकस करेंगे जो agriculture से पर्टेन करता है। ओके, तो यहाँ देखो आप, हॉर्टिकल्चर जो है ये 10% of the gross crop area को ऑक्यूपाई करता है, और हॉर्टिकल्चर जो है ना ये बेसिकली रेम्यूनरेटिव एक्सरसाइजेज होते हैं। रेम्यूनरेटिव एक्सरसाइजेस कैसे होते हैं, जैसे मान के चलो कि आपने अगर गेहूँ वगैरह उगाया तो ये तो आप सेल्फ कंजम्पशन के लिए यूज करोगे, लेकिन अगर आप फूल उगा रहे हो आप उसको मार्केट में बेचने के लिए ही इस्तेमाल करोगे। मेरी बात को समझ रहे हो आप? अगर मान के चलो आपके पास में एक हेक्टेयर ऑफ लैंड है, उस एक हेक्टेयर ऑफ लैंड में यू आर ग्रोइंग वीट, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है you will use this wheat for self consumption, ठीक है, आप इस गेहूँ को खुद यूज करोगे। लेकिन मान के चलो आप कि अगर आपके पास में एक हेक्टेयर ऑफ लैंड है और आप वहां पे कोई फूल उगा रहे हो, you are growing some flower, ठीक है, तो आप जाके इसको मार्केट में सेल करोगे, जिसके चलते रेवेन्यू आएगा। इसलिए हॉर्टिकल्चर एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है। The total production of fruits is इतना। अब इसके बारे में एक हमारा प्रोजेक्ट चमन है। प्रोजेक्ट चमन जो है ये एक रीसेंट प्रोजेक्ट नहीं है, लेकिन चलिए हॉर्टिकल्चर के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। तो जब भी हम हॉर्टिकल्चर को पढ़ें try to focus on this particular, ठीक है। उसके बाद में एनिमल हस्बेंड्री, एनिमल हस्बेंड्री जो है ना ये 32% है हमारा agriculture आउटपुट का, द कंट्रीब्यूशन। और ये चीज़ जो है ये जो आज 32% है, 2006-7 में दिस वाज 5.26%। इंडिया जो है वो मिल्क का हाईएस्ट प्रोड्यूसर है and second highest producer of fruit and vegetable. बाकी मैंने यहाँ कुछ कुछ डेटा दिया है, ये आप देख लेना। ये रेजिलियंस ऑफ, uh, agriculture है, रेजिलियंस शोन ड्यूरिंग कोविड। तो हमने देखा था कि अब जैसे मान के चलो जब हमें पूरा डेटा मिला तो the Indian GDP contracted by 7%, यानी कि प्रीवियस ईयर में अगर हमारी जीडीपी 100 थी, नेक्स्ट ईयर में दिस वाज 93, ठीक है। ये तो हम टोटल जीडीपी की बात कर रहे हैं, माइनस सेवन लिख लो। उसके बाद अगर हम सेक्टोरल ग्रोथ की बात करें तो बेसिकली तीन सेक्टर्स है इकोनॉमी में, प्राइमरी सेक्टर है, सेकेंडरी सेक्टर है और हमारा टर्शियरी सेक्टर है।
ठीक है, अब हम इसके मान के चलो क्लासिफिकेशन में जा रहे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे आप एक agriculture ले लो और एक माइंस, माइनिंग, ये सब चीज़ें ले लो। तो देखो सब में हमने देखा है कि यहाँ नेगेटिव ग्रोथ है, यहाँ नेगेटिव ग्रोथ, टर्शरी सेक्टर जो कि बेसिकली सर्विस डोमिनेटेड है और जहाँ पे ज़्यादा हम फिजिकल मतलब दूरी बहुत ज़्यादा नहीं होती, मतलब इसमें इंटरेक्शंस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसमें सबसे ज़्यादा हमने नेगेटिव ग्रोथ देखा है। और agriculture एक ऐसा सेक्टर था जहाँ पे हमने पॉजिटिव ग्रोथ देखा था। तो यानी कह सकते हैं कि agriculture is a very resilient industry, इसलिए भी कोविड के बैकड्रॉप के बाद इसको पढ़ना और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो जब भी हम agriculture को पढ़ते हैं हम सबसे पहले ये जानेंगे कि agriculture में प्रॉब्लम क्या-क्या है। प्रॉब्लम होगा तभी तो फिर हम उसके सॉल्यूशंस के बारे में बात कर सकेंगे। तो देखो सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है that is productivity of agriculture. Productivity, अब ये प्रोडक्टिविटी का इतना मतलब इतना रेलेवेंस क्यों है, why is productivity so important? Let me give an example. देखिए होता क्या है ना बेसिकली कि whenever you need to increase the production, ठीक है, whenever you need to increase the production you have two options. ठीक है, मान के चलो हम यहाँ पे agriculture की बात करें, सबसे पहला है increase the area of production. ठीक है, और अगर आप इसको बात करोगे इंडस्ट्री में, मान के चलो आपको इंडस्ट्री में अगर और ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करना है तो आप क्या कर सकते हो, you need to employ more factors of production. ठीक है, इसमें भी यही बोल मान के चलो we have to employ more factors of production. यहाँ पे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो है वो लैंड है। ठीक है, लेकिन ये जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की एम्प्लॉयबिलिटी है ये एक फाइनाइट रिसोर्सेज है and there is a limit to it, there is a limit to it, यानी कि आप इसको एक सर्टन अमाउंट तक ही बढ़ा सकते हो। लेकिन अगर मेरी रिक्वायरमेंट जो है वो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो रही है और मुझको अगर प्रोडक्शन को स्टिल इंक्रीज करना है और ये तो मेरा लिमिटेड अमाउंट में ही बढ़ेगा, then what I have to do, I have to increase the productivity. उस केस में मुझे प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना पड़ेगा। और प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने का क्या तरीका है कि मैं सेम अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज को ज़्यादा एफिशिएंटली यूज़ करूं। Same resources are to be use efficiently, और यही एफिशिएंट यूज ऑफ रिसोर्सेज में आज हम टेक्नोलॉजी को एम्प्लॉय करते हैं। तो टेक्नोलॉजी का बेसिक काम क्या होता है? टेक्नोलॉजी का काम चीज़ों को ईजी करना है तो है, लेकिन टेक्नोलॉजी का जो मेन काम है that is efficient utilization of limited resources. ठीक है, हम सेम रिसोर्सेज को ज़्यादा एफिशिएंटली यूज़ करें। जैसे मान के चलो आप कि आई हैव अ लेबर, ठीक है, अगर मैं उस लेबर को वुडन प्लॉ दे दूं, ठीक है, तो वो चलो ठीक है वो कुछ काम करेगा उससे, और अगर मैं उनको आयरन प्लॉ दे दूं तो सेम लेबर जो है उसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि टेक्नोलॉजी का काम क्या है, तो टेक्नोलॉजी का काम बेसिकली होता है लिमिटेड रिसोर्सेज की एफिशिएंसी को इम्प्रूव करना।
यहाँ देखो आप, इंडिया ने भले ही सेल्फ सफिशिएंसी अटेन कर ली है, लेकिन हमारा जो प्रोडक्टिविटी है वो ब्राज़ील, यूएस इन सबसे बहुत कम है। जैसे कि इन्होंने यहाँ पे एग्जांपल दिया है, Indian wheat farms for example produce about a third of wheat per hectare compare to farms in France. यानी कि अगर हमारे पास मान के चलो कि 100 हेक्टेयर ऑफ लैंड है, तो फ्रांस में 100 हेक्टेयर ऑफ लैंड से अगर 300 केजी वीट प्रोड्यूस हो रहा है, तो हम 100 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड से केवल 100 केजी ऑफ वीट ही प्रोड्यूस कर रहे हैं, यानी हमारी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा कम है। ये राइस प्रोडक्टिविटी में भी एक एग्जांपल दिया इन्होंने चाइना के साथ कंपेयर करके, लेकिन बेसिकली जो मेजर प्रॉब्लम है वो यहाँ पे कुछ यहाँ मैंने प्रॉब्लम्स को दिखाया है। मेजर प्रॉब्लम्स क्या क्या है देखो अब सबसे पहला पूरे इरिगेशन फैसिलिटी, अरे यार दिख भी नहीं रहा था, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ देखिए आप, सबसे पहला प्रॉब्लम है unavailability of good quality seeds. ठीक है, देखो वैसे तो ये इकोनॉमिक्स का पार्ट नहीं है, लेकिन जस्ट गिव मी, लेकिन मैं आपको एक ब्रीफ आइडिया देता हूँ। ये बेसिकली क्या होता है ना, because the farmers they reuse the old seed from the previous produce. यानी कि हुआ क्या कि उन्होंने मान के चलो एक साल में कुछ क्रॉप्स अपने प्रोड्यूस किए हैं, उसी सीड्स को वो सेव कर लेते हैं और उसी सीड्स को अगले साल यूज़ करते हैं, जिसके चलते उन सीड्स की जो प्रोडक्टिविटी है, जो क्वालिटी है हमारे क्रॉप की, वो बहुत बढ़िया नहीं होती है और हमारी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। ठीक है, अब हुआ क्या है कि आज के डेट में कुछ जीएम क्रॉप्स को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है। तो जीएम क्रॉप्स में हम बेसिकली क्या करते हैं, हम इसमें टर्मिनेटर सीड का इस्तेमाल करते हैं। देखो सब चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स है, लेकिन प्रोज एंड कॉन्स हमारे इस डिस्कशन का पार्ट नहीं है। प्रोज एंड कॉन्स के बारे में हम बात करेंगे अपने मेंस के बैच में। प्रीलिम्स में हमको बस चीज़ों को जानना है। मैं आपको मतलब you know prelims में आपको अपने एक्सटेंट को बढ़ाना है, कहाँ से आप क्या चीज़ों को सुन लो और क्या चीज़ आपके दिमाग में क्लिक कर जाए। तो जीएम क्रॉप्स जो है ये बेस्ड है आपका टर्मिनेटर सीड्स पे। टर्मिनेटर सीड्स वो सीड्स हैं जो एक बार अगर आपने इस्तेमाल कर लिए तो आपको फिर दोबारा जाके उसको खरीदना पड़ेगा। ठीक है, चलो दूसरा आओ। दूसरा है हमारा lack of modern equipment and machinery. चलो इसके पहले हम देखते हैं small and fragmented land holding. अब है क्या ना, इसमें दो तीन फैक्ट है, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले तो 85% जो है ना फार्मर्स में, they are small and marginal farmers, they are small and marginal. Small and marginal का मतलब है कि they have less than 2 hectares of land. ठीक है, और उसमें भी अगर हम एवरेज लैंड होल्डिंग की बात करें then that is only 1.08 hectare, यानी इंडिया में एक फार्मर के पास में सिर्फ 1.08 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड ही है। आप देख रहे हो कितनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। एक तो जो छोटा लैंड है, तो छोटे लैंड से यहाँ पे दो तीन प्रॉब्लम्स होती हैं। सबसे पहला, the farmers is unable to reap the benefit of economy of scale. छोटा लैंड है तो इकोनॉमी ऑफ स्केल नहीं होता है, वो बहुत ज़्यादा नहीं उगा पाता है। मतलब मान के चलो अगर उसको यहाँ पे कोई अगर अपना क्रॉप अगर सो करना है और उसको उसके लिए कुछ इनपुट्स लेके आना है, क्योंकि लैंड इतना छोटा है तो वो एक बार में बहुत ज़्यादा इनपुट नहीं ले पाता है, तो इकोनॉमी ऑफ स्केल नहीं प्रोक्योर कर पाया। और दूसरा है यहाँ पे फार्म मैकेनाइजेशन पॉसिबल नहीं है।
ठीक है, अब देखो जब मैं यहाँ पे बता रहा हूँ lack of modern equipment and machinery, ठीक है, तो इसका एक रीजन जो है लैक ऑफ मॉडर्न, इसका एक रीजन है हमारा लो लैंड होल्डिंग, दूसरा है लेस क्रेडिट, ठीक है, तीसरा है लेस पेनिट्रेशन ऑफ बैंक। देख रहे हो आप, ये सब रीजंस है, ये सारे के सारे इकोनॉमिकल रीजंस है, ध्यान दो इन सब चीज़ों पे। Then we have inadequate storage facilities. अब इनएडिक्वेट स्टोरेज फैसिलिटीज के चलते क्या होता है, farmers have to go for distress selling, distress selling, profit नहीं होती है, देन गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन पड़ता है फॉर फार्म लोन वेवर। ठीक है, देखो कितने सारे इकोनॉमिक एंगल्स हैं। चलो अगले आते हैं। यहाँ पे मैंने दिया है, भले पे क्लियर नहीं है, लेकिन यहाँ पे यही चीज़ है, lack of proper land reform, credit facility, fertilizers, agricultural research, uneconomic holding और यही सब सच, यही सब सारी चीज़ें। अब गवर्नमेंट जो है उसने बहुत सारे नए नए स्टेप्स लिए हैं और वो बहुत सारी नई नई चीज़ें कर रही हैं। मैंने उसको ब्रॉडली यहाँ पे दिखाया है, ठीक है, ब्रॉडली आप इसको यहाँ पे देखो, हम फिर डिटेल में कुछ कुछ चीज़ों के बारे में बात करेंगे। देखो तो बेसिकली गवर्नमेंट एक स्कीम की बात करी, that is farm to fork, यानी फार्म जहाँ उगा रहे हैं, फोर्क जहाँ हम खा रहे हैं। सबसे पहला है सोइंग, ठीक है, तो जब हम सो कर रहे हैं तो यहाँ पे गवर्नमेंट कुछ चीज़ें कर रही है, देखो जैसे कि मैं यहाँ पे लिख के था, ठीक है, सोइंग स्टेज पे गवर्नमेंट क्या क्या चीज़ें कर रही है। गवर्नमेंट जो है एडिक्वेट सीड्स प्रोवाइड कर रही है, गवर्नमेंट जो है ये क्रेडिट प्रोवाइड कर रही है, गवर्नमेंट जो है ये फर्टिलाइजर प्रोवाइड कर रही है, ठीक है। उसके बाद जब हम ग्रोइंग स्टेज की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे गवर्नमेंट इरिगेशन प्रोवाइड कर रही है। देखो ये सब मैं यहाँ पे सब सेक्टर्स ड्रॉ कर रहा हूँ ताकि जब आप इन स्लाइड्स को गो थ्रू करो, आप अपने आप जब आप गवर्नमेंट स्कीम्स को पढ़ रहे हो, जैसे मान के चलो आप यहाँ पे पढ़ो क्रेडिट के बारे में, तो कोई भी ऐसी गवर्नमेंट की स्कीम जो कि agriculture क्रेडिट की बात कर रही है वो पढ़ लेना। अब जैसा बहुत बार क्वेश्चन आता है कि जो मुद्रा लोन्स हैं क्या वो agriculture में मिलते हैं, ठीक है, वैसे तो मुद्रा लोन्स जो है अब हम सोचते नहीं agriculture सबसे स्ट्रेस सेक्टर तो मिलता ही होगा, ये आपको सोचना है। फर्टिलाइजर के लिए अब जैसे मान के चलो अगर हम पढ़ रहे हैं नीम कोटेड यूरिया, तो ये कहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा। इरिगेशन के लिए हम पढ़ रहे हैं प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। इस तरीके से आपको चीज़ों को आगे बढ़ाना है। अब हार्वेस्टिंग है, स्टोरेज है, मार्केटिंग है, चलो देखते हैं आगे क्या क्या। एक ऑर्गेनिक फार्मिंग, अब ऑर्गेनिक फार्मिंग में गवर्नमेंट जो है ये <clears throat> ऑर्गेनिक फार्मिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रही है। यहाँ पे आप एक चीज़ याद सकते हो, प्रधानमंत्री परंपरागत कृषि योजना, यहाँ जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के बारे में भी पढ़ सकते हो, ठीक है। वही क्वेश्चन है कि कौन सा पहला स्टेट है, सिक्किम।
जो ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट किया है। दूसरा है सॉइल हेल्थ कार्ड, हम आगे देखेंगे। कृषि सिंचाई योजना, गवर्नमेंट जो है ये पर पर ड्रॉप मोर क्रॉप की बात कर रही है। फर्टिलाइजर में नीम कोटेड यूरिया दिखा है, लिखा है यहाँ पे। कोल्ड स्टोरेज देखते हैं, ई नैम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। अब हम एक एक करके सबको, अब हम पहले बात करेंगे agriculture मार्केटिंग के बारे में। agriculture मार्केटिंग कुछ नहीं है, मार्केटिंग का मतलब क्या होता है, आपके पास में ये प्रोड्यूस है और आपको जाके इस प्रोड्यूस को सेल करना है मार्केट में, ठीक है। तो मैं आपको एक बेसिक ओवरव्यू देता हूँ कि बेसिकली होता क्या है, ठीक है। So this is our farmer, ये अपना प्रोड्यूस लेता है, ये अपना प्रोड्यूस लेके जाता है एक एपीएमसी मंडी में। एपीएमसी मंडी का एक रजिस्टर्ड एरिया होता है, अपना फार्मर लेके उस एपीएमसी मंडी में जाता है। यहाँ पे बहुत सारे ट्रेडर्स, मिडिलमैन होते हैं, वो इसकी क्वालिटी को एक्सेस करते हैं, क्वालिटी असेसमेंट, और फिर ऑक्शनिंग होती है इसकी प्रोड्यूस की। अब यहाँ देखो, अब यहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहला प्रॉब्लम है इम्प्रॉपर वेयर हाउस। वेयर हाउसिंग की प्रॉब्लम के चलते क्या होता है कि बहुत बार मान के चलो आप कि अगर उसका कोई पेरिशेबल कमोडिटी है, मान के चलो कि वो अगर टमाटर लेके गया मार्केट में, जब वो टमाटर मार्केट में लेके गया तो सारे के सारे मिडिल मैन ने या जो भी ट्रेडर्स हैं उन्होंने वहाँ पे अपना कार्टेल बना दिया। उन्होंने बोला कि मैं तुमको दो रुपये किलो से ज़्यादा नहीं दूंगा। चलो ठीक है। फार्मर ने सोचा मैं एक काम करता हूँ, मैं अभी वेट कर लेता हूँ, जब मार्केट में टमाटर की शॉर्टेज होगी तब मैं बेचूंगा। लेकिन क्योंकि ये एक इसका पेरिशेबल कमोडिटी है और ये कहीं इसको स्टोर नहीं कर सकता है, जानता है अगर उस रेट में नहीं बेचेगा तो इसका तो बिल्कुल जीरो प्रॉफिट है, वो बेच देता है। Lack of storage, lack of grading and standardization, यानी कि एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड नहीं है, ये डिपेंड करता है on the whims and fancies of the trader और मिडिल मैन के विम्स एंड फैंसीज के ऊपर ये डिपेंड करता है। Inadequate transport facilities, large number of middle man तो बात ही कर रहे हैं। अनरेगुलेटेड मार्केट का मतलब है कि दो, ये एक रेगुलेटेड मार्केट के अंदर आता है, लेकिन इसके अंदर की जो प्रोसीजर है वो बहुत ही अनरेगुलेटेड है, उसके लिए कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं बने हुए। इंफॉर्मेशन एसिमेट्री तो हर जगह है। आगे आइए, स्टेप्स टेकन। सबसे पहले है national agriculture market. Government is mooting the idea of national agriculture market. ये बेसिकली है क्या, आप यहाँ पढ़िए। With the objective of reforming and promote online marketing of agriculture commodity, the government has approved a scheme to implement national agriculture market. अभी देखो इसके नीचे क्या होगा, इसके नीचे 585 रेगुलेटेड मार्केट होंगी जो कि ऑनलाइन वे में एक बहुत ही, ये बेसिकली हमारा ई नैम का सबसेट है। इसके आगे हम देखते हैं बेसिकली ई नैम क्या होता है। ई नैम मैं आपको समझाता हूँ कि ई नैम में हम करते क्या हैं। ई नैम एक ऑनलाइन पोर्टल है। इस ऑनलाइन पोर्टल में दोनों फार्मर्स और ट्रेडर्स रजिस्टर्ड होते हैं और यहाँ पे ट्रेडर्स जो है ये ओपन बिडिंग करते हैं और जब ओपन बिडिंग करते हैं तो इसमें हमारे फार्मर्स को बेनिफिट होता है। आप यहाँ पे देख लो, अब ई नैम की जो लीड एजेंसी है या जो इस चीज़ को इंप्लीमेंट करने में हेल्प करती है, that is small farmer agri business consortium. इस तरह के क्वेश्चन पूछता है, वो पूछ सकता है कि ई नैम को कौन-कौन क्या कौन इंप्लीमेंट करता है। They can give you F C I, they can give you NAFED, they can give you C A C P and ये क्या है, S F small farmer agri business consortium. ठीक है, इसको याद रखना। नीचे मैंने यहाँ पे प्रोसेस लिखा हुआ है, e NAM will showcase their products to the nearby markets. अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि यार इसमें वो अपनी क्वालिटी कैसे देखेंगे। क्वालिटी के लिए दिया है कि will enable to showcase their products through the nearby market and facilitate, यानी कि नियर बाय मार्केट में कोई एक आदमी होगा जो ट्रेडर है या कुछ एक होगा जहाँ पे वो जाके अपने प्रोडक्ट को दिखाएगा और वहाँ पे एक यूनिवर्सल स्टैंडर्डाइजेशन एंड ग्रेडिंग होगी। जब यूनिवर्सल ग्रेडिंग होगी, मान के चलो कि वहाँ तीन ग्रेड है, ए है, डबल ए है, ट्रिपल ए है, तो ये यूनिवर्सल ग्रेडिंग है। तो जब ये उसको नियर बाय मार्केट में लेके जाएंगे, उनमें से कोई एक ग्रेडिंग इनको दे दी जाएगी और उस हिसाब से इसका दाम तय होगा। क्लियर? आगे आओ। E NAM provide single window for agri related services and information. बिल्कुल अगर सिंगल विंडो क्लियरेंस है तो वो इस प्रोसेस को और ज़्यादा हैजल फ्री बना देती है। ठीक है, अब आगे हम देखते हैं फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, एफपीओज। देखो बेसिकली क्या है कि एफपीओज जो है, अब अपने आप दिमाग लगाओ कि एक फार्मर जो है वो जाके अपने प्रोड्यूस को बेच रहा है, लेकिन अब हंड्रेड फार्मर्स का एक ग्रुप बन गया या टू हंड्रेड या थ्री हंड्रेड या फाइव हंड्रेड, और वो जाके मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो जब एक इस तरह का इनका ग्रुप बन गया है तो उनकी बार्गेनिंग पावर इंक्रीज हो जाएगी, और जब बार्गेनिंग पावर इंक्रीज हो जाएगी तो उनका एक्सप्लॉयटेशन अपने आप रुक जाएगा। देखो, and have a common interest in pursuing agri business activity, registration under the relevant Companies Act. अब एफपीओज है क्या, देखो, it is a producer organisation, small farmer is providing support. इसमें भी S F A C small farmer agri business consortium जो है ये इनको ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है। तो एफपीओज का काम क्या है, देख लो, कलेक्टिवाइजेशन वगैरह वगैरह। ये एफसीआई है, एफसीआई बेसिकली जो है ये हमको पढ़ना, एफसीआई क्या करती है, एफसीआई इज द ऑर्गेनाइजेशन जो कि एमएसपी में फार्मर से प्रोड्यूस लेके आती है। आप सबने सुना होगा। तो अब हम थोड़ा एमएसपी के बारे में पढ़ेंगे। ये मैंने थोड़ा सा आपके बारे में दे दिया है ताकि आप इन स्लाइड्स को गो थ्रू करो और आपको आइडिया हो जाए कि एफसीआई का बेसिकली काम क्या है। अब आप देख रहे हो तीन फार्म लॉ जो है वो न्यूज़ में थे, लेकिन अब इनको रिपील कर दिया गया है। तो वैसे तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन just for the continuity of the purpose मैंने इनको यहाँ पे इंक्लूड कर दिया तीनों के तीनों फार्म लॉ को। ओके, अब हम बात करेंगे मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस बेसिकली होता क्या है, देख लो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं। खाली आपको एक चीज़ याद रख, याद रखना है कि सी ए सी पी जो है ये एमएसपी को अनाउंस करता है। ठीक है, अब ये है क्या, देखो Before the sowing season, इसमें एक एक चीज याद रखना आप, before the sowing season government जो है ये एक प्राइस अनाउंस करती है और गवर्नमेंट ये बोलती है कि after the harvest if the farmer is getting anything less than MSP then the farmer can come and sell the entire produce to the government at MSP. यानी कि मान के चलो अगर गवर्नमेंट ने एमएसपी अगर गेहूं का कर दिया सौ रुपए, अगर मार्केट में उसको अस्सी रुपए मिल रहे हैं और अगर मान के चलो फार्मर्स ने एक लाख टन गेहूं उगाया है, तो एमएसपी का जो प्रोसीजर है वो ये कहता है कि the farmers can go and sell his entire produce, उसने जितना भी उगाया है to the government at MSP, और इसी को हम बोलते हैं open ended procurement. Open ended procurement, ठीक है। अब जब आप मेंस को, जब आप मेंस में ये सब चीज़ों को रीड करोगे तो आप खुद अप्रिशिएट करोगे कि एमएसपी का सबसे बड़ा ड्रॉबैक ही है ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है, जितना भी प्रोड्यूस है वो आपने ला के एमएसपी पे बेच दिया। तो इससे होता क्या है कि एफसीआई के गोडाउन्स में बहुत ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज हो, बहुत ज़्यादा गुड्स हो जाते हैं या agriculture प्रोड्यूस हो जाता है, जिसके चलते वहाँ वेस्टेज की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। और बाकी जो एमएसपी है ये बेसिकली एक प्राइस डिस्टॉर्टिंग मैकेनिज्म है, ठीक है। अब जैसे अब अगर आप एमएसपी के बारे में पढ़ रहे हो, आपको अपने एंड से क्या करना है ना, you should go and read about PM ASHA. ये पीएम आशा क्या होता है, ठीक है। देखो सारी चीज़ें आपको क्लास में नहीं, क्लास जो है ये आपको एक थोड़ा सा एक ओवरव्यू देगा चीज़ों के बारे में कि हाँ ये चीज़ कैसे हो रही है, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, लेकिन बाद में फिर आपको जाके वहाँ पे चीज़ों को बनाना है। तो मैंने आपको आइडिया दे दिया एमएसपी क्या है, ये कैसे प्राइस डिस्टॉर्टिंग है। अब आप जाके पीएम आशा पढ़ो। अब जैसे बहुत जगह ये भी दिया रहता है कि 23 क्रॉप्स में होते हैं, लेकिन 23 नहीं है, वो 22 क्रॉप्स है और 1 जो है शुगर पे F R P fair and remunerative pricing है, ठीक है। ये सब चीज़ें हम जानते हैं। देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर मैं यहाँ पे चीज़ों को पढ़ाने लगूँ तो बस इकोनॉमिक्स जो है वो 100 लेक्चर्स के आसपास हो जाएंगे। लेकिन क्या है कि हमें प्रीवियस ईयर ट्रेंड्स को देखते हुए और कुछ बेसिक चीज़ों को हमको पढ़ना है और बाकी चीज़ें जो न्यूज़ में आते जा रही हैं, जैसे मान के चलो आप किसी साल शुगर के न्यूज़ में है, ठीक है, अगर शुगर के न्यूज़ में है तो आप क्या करोगे, शुगर केन में you will read about FRP, you will read about state administered prices. आप फिर उसके बाद में ये मालूम करोगे कि हमने शुगर इंडस्ट्री को कब डीरेगुलेट किया है। फिर आप ये पढ़ोगे कि शुगर केन जो है ये नॉर्थ इंडिया में क्या है, साउथ इंडिया में कहाँ है, किसका शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है, किसका क्रशिंग पीरियड ज़्यादा होता है, किसमें हम ज़्यादा शुगर अटेन करते हैं, ये सब चीज़ों को आप पढ़ोगे। फिर उसके बाद अगर आप शुगर केन पढ़ रहे हो तो उससे आप डिराइव कर सकते हो इथेनॉल के बारे में भी, क्योंकि बहुत बार हम शुगर केन को यूज़ कर सकते हैं, यूज, यूज़ करते हैं इथेनॉल बनाने में। इस तरीके से आपको चीज़ों में अपना कंटिन्यूटी लाने की कोशिश करनी है, ठीक है। अब क्या-क्या पैरामीटर्स जो हम देखते हैं, देखो हम कोशिश करते हैं कि हम डिमांड एंड सप्लाई को काउंटर करें कि कितना मार्केट में किसी भी क्रॉप की डिमांड है और कितना सप्लाई उसको देना है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तो ध्यान में रखेंगे, क्योंकि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तभी तो हम एमएसपी करेंगे, और एमएसपी जो है ना वो बेसिकली जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसका डेढ़ गुना होना चाहिए। यानी कि बेसिकली क्या है कि अगर किसी भी क्रॉप को प्रोड्यूस करने में दस रुपये लग रहे हैं, then the farmer should be paid rupees fifteen. Price trends in market, intercrop price parity, यानी कि अगर हम एक क्रॉप के लिए एमएसपी दे रहे हैं, इससे दूसरे क्रॉप पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। Terms between the agriculture and non agriculture, minimum of fifty percent margin. देखो fifty percent margin over the cost of production, fifty percent margin मतलब अगर दस है तो he should at least get fifteen. अब इसके लिए एक हमने फॉर्मूला निकाला है। ये फॉर्मूला क्या है, देखो बेसिकली कि गवर्नमेंट जो है वो A two plus F L पे देती है। तो ए टू जो है that is covered all the cash and kind expenses, fertiliser, ये सब में जितना भी खर्चा लगा है। एफ एल जो है that is imputed family labour, imputed family labour. Imputed family labour क्या है ना कि बहुत बार क्या है इंडिया के केस में कि जो agriculture है वो फैमिली जो है वो अपने ही लेबर से उस क्रॉप को प्रोड्यूस करती है, लेकिन अगर वो खुद अपना लेबर नहीं लगाते, किसी को हायर करते, तो वो कुछ उसको पे करते, क्लियर। और वो जो उसको पे करते वो उसको एमएसपी मिलना चाहिए, ये टू प्लस एफ एल है। और अभी ये डिमांड आ रही है कि ए टू और एफ एल के साथ हमको सी टू कॉस्ट पे देना है। सी टू कॉस्ट क्या है, बेसिकली रेवेन्यू फॉरगॉन है, रेंट, और जैसे मान के चलो कि लैंड मेरा है, लेकिन अगर मैं लैंड किसी से लेके आता तो मैं उस पर रेंट पे करता, और अगर मैंने अपना पैसा भी खुद लगाया है लेकिन वो पैसा अगर मैं कहीं से उधारी लेके आता तो मैं उसका इंटरेस्ट भी पे करता। तो ये दोनों भी हम एमएसपी में इंक्लूड करेंगे। अगला आप देखो soil health card scheme. Soil health card scheme basically क्या था कि इंडिया में सॉइल बहुत बार हम और या बेसिकली एमएसपी के चलते ही हम बहुत बार इस तरह के क्रॉप्स को सो कर रहे थे जो कि सॉइल में से एक पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स को ले ले रहा था। तो फार्मर्स को पता नहीं था कि उनका सॉइल कौन से न्यूट्रिएंट में डेफिशिएंट है। तो सॉइल हेल्थ कार्ड ये बताता है कि आपका सॉइल कौन से न्यूट्रिएंट में डेफिशिएंट है और किस तरह के फर्टिलाइजर आपको अप्लाई करने हैं ताकि आपका सॉइल जो है वो मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी दे सके। ठीक है, तो ये तो पता ही है, agriculture एंड फार्मर है। ठीक है, डोसेज ऑफ फर्टिलाइजर, इसमें आपको बेसिकली क्या करना है ना कि ये once in a cycle of two years हम अवेलेबल कराते हैं और ये कुछ न्यूट्रिएंट्स है जो कि उसमें रहती है। N P K, nitrogen, phosphorus and potassium, sulphur, zinc, iron, copper, manganese and ये बी ओ नहीं याद आ रहा है, और B H, E C, electrical conductivity, organic carbon compound, ये सब भी हमको पता चलता है। अब हम देखते हैं एक प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में। फसल बीमा योजना बेसिकली क्या है कि in case of any untoward incident, अगर फार्मर का क्रॉप अगर डिस्ट्रॉय हो गया है तो उसको कुछ पैसे मिलने चाहिए, क्योंकि यार वही उसका लाइफ ब्रेथ, वही उसका ब्रेड एंड बटर है। उसने तो क्रॉप उगाया लेकिन मान के चलो बाढ़ आ गई या कुछ ऐसा हो गया, उसके लिए हमने ये लेके आया है। ठीक है, अब ये यहाँ से पढ़ो आप।
ये all prevent non preventable natural risk और pre sowing to post harvest सब कुछ कवर करता है। और ये अलग अलग क्रॉप के लिए अलग अलग है, जैसे कि रबी के लिए 1.5 है, खरीफ के लिए 2% है और हॉर्टिकल्चर के लिए 5% है। ये हमने दिया है कि 90 10 और 50 50। यहाँ पे आप देख सकते हो कौन कौन एलिजिबल बेनिफिशियरी है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में। अब एक हम बात करते हैं न्यूट्रिएंट सब्सिडी के बारे में। अब देखो न्यूट्रिएंट सब्सिडी क्या होता है ना, इंडिया में गवर्नमेंट जो है वो फर्टिलाइजर में सब्सिडी प्रोवाइड करती है। क्यों? ताकि जो फार्मर है उनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो सके। तो ये करती क्या है ना कि at price below the MRP usual demand. देखो मैं आपको ये बहुत ज़्यादा इसमें लिखा है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ इसमें होता क्या है। मान के चलो कि कोई भी फर्टिलाइजर जो है ना वो अगर हंड्रेड रुपये का है और ये एक शॉप है, फार्मर जाएगा और यहाँ से बीस रुपये में मान के चलो लिया, ये जो हमारा प्रोड्यूसर इसको अस्सी रुपये का लॉस हो गया, गवर्नमेंट इसको अस्सी रुपये रीइम्बर्स कर देती है। ये होता है न्यूट्रिएंट। ये इस तरीके से हम सब्सिडी पे करते हैं। तो जो हमारा नॉन यूरिया फर्टिलाइजर है उसमें हम डी कंट्रोल्ड सिस्टम यूज करते हैं, यानी कि वो market forces of demand and supply उस चीज़ को तय करता है। और नॉन यूरिया फर्टिलाइजर दो तरह का है, एक है डीएपी और एक है एमओपी। क्लियर? I hope agriculture का ये जो पूरा पोर्शन है आपको समझ में आया होगा। If you have any problem please feel free to contact us. These are the three avenues where you can get to us. You can also visit our YouTube channel and watch awesome current affairs video. If you like them, then subscribe, hit the bell button. And in case of any problem, please feel free to contact to this number. We will be more than ready to help you. Okay? Thank you very much. Keep learning.